Hi everyone, welcome back. In this lecture, we are going to learn about compiler and interpreter. तो चलिए हम लोग देखते हैं, एक real world example से देखेंगे compiler और Interpreter क्या होता है। तो आप अभी अभी स्क्रीन पे चार कार्टून इमेज देख रहे होंगे। यहाँ पे एक यूज़र वन है, यूज़र टू है। यूज़र वन जो है एक अलग स्टेट से बिलोंग करता है और यूज़र टू है जो अलग स्टेट से बिलोंग करता है। यूज़र वन का जो नेटिव लैंग्वेज है वो सपोज इंग्लिश है, यूज़र टू का जो नेटिव लैंग्वेज है सपोज हिंदी है। अब ये दोनों एक दूसरे में बात करना चाहते हैं, तो यूज़र वन जो यूज़र वन है वो क्या करेगा, एक ट्रांसलेटर ढूंढेगा, ट्रांसलेटर अपने लिए ढूंढेगा। हमारे पास हम सबसे पहले ये ट्रांसलेटर चूज करते हैं। तो ये क्या करेगा, अपनी बातों को इसको बताएगा और ये इसी बात को इसके पास सेंड कर देगा, ठीक है। और सेम टाइम पे ये इसकी बात को सुनेगा और फिर इसको रिवर्ट कर देगा। मतलब जिस टाइम पे यूज़र वन बोल रहा है उसी टाइम पे ये सुनेगा और सुनने के बाद उसी टाइम पे ये इसको रिस्पॉन्ड कर देगा। मतलब सेम टाइम पे सुनेगा और सेम टाइम पे रिप्लाई करेगा। मतलब सेम टाइम पे यूज़र वन का जो भी बात होगा वो सुनेगा और यूज़र टू को सेम टाइम पे उसी टाइम पे रिस्पॉन्ड भी कर देगा। तो ये हुआ मेरा। तो और उसके बाद सपोज कीजिए एक और मेरे पास ट्रांसलेटर है, वो क्या करेगा, अ, अगर हम दूसरा, ये मेरा पहला था यूज ट्रांसलेटर, अब दूसरा ट्रांसलेटर सपोज हम ये ट्रांसलेटर यूज़ कर रहे हैं ये, तो ये क्या करेगा, जैसे ही ये कहेगा कि आपको जो भी इनसे बोलना है आप एक बार में मुझे बोल के सब कुछ बता दीजिए, जो भी आपको बोलना है एक बार में मुझे सब कुछ बोल के बता दीजिए, और उसके बाद ये सारा चीज़ एक उसी टाइम पे ये ट्रांसलेट करेगा सब कुछ और इनको दे देगा। यहाँ पे ये समझना है, ये एक एक लाइन को ट्रांसलेट करेगा। एक जैसे ये बोले हाउ आर यू, तो ये सबसे पहले हाउ आर यू को ट्रांसलेट करेगा और इनको कहेगा ये पूछना चाह रहे हैं आप कैसे हैं, ठीक है। नेक्स्ट अगर ये बोलता है वेयर आर यू फ्रॉम, तो ये बोलेगा आप कहाँ से हैं, और सेम टाइम पे ये इनको बताएगा यूजर टू को, यूजर वन का जो भी बात है सेम टाइम पे ये इसको बताएगा, यूजर टू को बताएगा। अब जैसे हमने लिखा how are you, where are you from, ये ये टोटल लाइन था इनका यूजर वन का। तो ये क्या करेगा कि जो ये ये वाला हमने चूज़ किया है, ये क्या करेगी, ये दोनों लाइन को सपोज़ करो कि इनका जो भी बात कहना था ख़त्म हो गया है, तो ये पूरा का पूरा जो भी इनका वर्ड था वो कैप्चर करेगा और उसके बाद सबको ट्रांसलेट करेगा, एक ही बार में दोनों लाइन को ट्रांसलेट करेगा और ट्रांसलेट करने के बाद यूज़र टू को सेंड कर देगा। तो ये, ये था, ये था मेरा ट्रांसलेटर वन और ये था ट्रांसलेटर टू। अब इसी में हम लोग देखेंगे, अब इसको आप समझ लो कि जो हम लोग ट्रांसलेटर यहाँ पे ये है Interpreter और सिमिलरली ये है compiler. इसको समझ लो आप लोग, ये है compiler. अब सपोज करो कि <clears throat> ये एक, यहाँ पे आप देखो ये है मेरा प्रोग्राम, यूजर वन को आप यहाँ पे मान लो, ये है मेरा प्रोग्राम, ये है मेरा प्रोग्राम जो भी हम लोग लिखते हैं। अब ये प्रोग्राम को क्या करेगा, ये जो भी प्रोग्राम होगा उसका एक एक लाइन एग्जीक्यूट करेगा और एग्जीक्यूट करने के बाद यूजर को आउटपुट दे देगा। और compiler क्या करेगा, ये एक प्रोग्राम का कंप्लीट यहाँ पे एक फाइल जनरेट करेगा बाइट कोड और ये यूज़र को दे देगा। तो Interpreter क्या करेगा कि सपोज यहाँ से एक जो भी मेरा प्रोग्राम है, सपोज ये प्रोग्राम है, आ, मेरा पाइथन में लिखा हुआ है, तो पाइथन में जो भी मेरा प्रोग्राम लिखा है, जैसे सपोज करो आप int a equal to two, int b equal to three, तो ये क्या करेगा, सपोज करो कि हम अपना पहला ये ट्रांसलेटर को यूज़ करते हैं, तो ये क्या करेगा, ये पहले इंट ए को एग्जीक्यूट करेगा और उसमें टू को स्टोर करेगा, फिर इंट बी को एग्जीक्यूट करेगा, उसमें सेम टाइम पे जिस टाइम पे ये प्रोग्राम एग्जीक्यूट हो रहा है उसी टाइम पे ये स्टोर करेगा थ्री को। और नेक्स्ट ये क्या करेगा, जैसे int c equal to a plus b है, तो ये उसी टाइम पे ए प्लस बी को ऐड करेगा और सी को सी में स्टोर करेगा और आपको रिजल्ट दे देगा। तो ये एक एक लाइन को एग्जीक्यूट करेगा, ये यहाँ पे कोई फाइल जनरेट नहीं हो रहा है। लेकिन अगर यही हम दूसरा ट्रांसलेटर यूज़ करते हैं तो ये पूरा प्रोग्राम को एक बार में एग्जीक्यूट करेगा और एग्जीक्यूट करने के बाद एक फाइल जनरेट दे देगा और वही फाइल बाइट कोड में रहेगा जो आप अपने Interpreter के द्वारा उसको इंटरप्रेट करके मशीन कोड में कन्वर्ट करने के बाद आप उसका आउटपुट गेन कर सकते हैं। तो अब चलिए एक प्रोग्राम से हम लोग समझते हैं कि ये काम कैसे होता है। तो सपोज कीजिए जावा स्क्रिप्ट की फाइल है, तो जावा स्क्रिप्ट की फाइल यहाँ पे अलर्ट करते हैं, यहाँ पे अपने स्क्रिप्ट टैग को बंद करते हैं।
तो ये देखिए, ये मेरा एक कंप्लीट जावा स्क्रिप्ट की फ़ाइल है। ये एक कंप्लीट जावा स्क्रिप्ट प्रोग्राम है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। ये एक कंप्लीट जावा स्क्रिप्ट की प्रोग्राम है। और इसमें क्या हो रहा है कि एक फ़ंक्शन है जो मैसेज डिस्प्ले करेगा और इसमें एक ए वेरिएबल लिए है और उसमें टेन को स्टोर कराया है, बी वेरिएबल लिए है, फाइव को स्टोर कराया है और दोनों का सम किए हैं और एक अलर्ट मैसेज यहाँ पे हमने प्रिंट कराया जो ए प्लस बी का वैल्यू को प्रिंट करेगा। तो यहाँ पे आप देखेंगे कि इस स्क्रिप्ट के लिए हम लोग को यहाँ पे एक Interpreter जा, जावा स्क्रिप्ट एक इंटरप्रेटेड लैंग्वेज है। तो आप जब भी जावा स्क्रिप्ट का प्रोग्राम रन करते हैं तो यहाँ पे कोई एक फाइल अलग से जनरेट नहीं होता है। तो इसमें Interpreter क्या होता है, ब्राउज़र, क्योंकि जावा स्क्रिप्ट का फाइल हमारे ब्राउज़र में कंपाइल इंटरप्रेट होता है और वो एक एक लाइन को यहाँ से पहले देखेगा फंक्शन तो इसको एग्जीक्यूट करेगा, फिर ए ए देखेगा तो ए में उसमें लिखा हुआ है ए इक्वल टू टेन तो टेन को ए में स्टोर करेगा, बी इक्वल टू फाइव तो फाइव को बी में स्टोर करेगा, फिर सी में ए प्लस बी को, और यहाँ पे मतलब वो एक एक लाइन को एग्जीक्यूट करेगा। यहाँ पे कोई भी नया फाइल जनरेट नहीं होगा। लेकिन अगर हम यही दूसरे एंड में देखते हैं, यहाँ पे सपोज कीजिए मैंने लिखा क्लास टेस्ट, मैं यहाँ पे शॉर्ट फॉर्म यूज़ करता हूँ कॉन्सेप्ट को समझाने के लिए। ये मैंने नेम दिया, नेम आप इधर भी लिख सकते हैं, आप इधर भी नेम लिख सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत की चीज़ नहीं है। अब सपोज कीजिए यहाँ पे बहुत सारे स्टेटमेंट लिखे हैं, यहाँ पे स्टेटमेंट वन है, यहाँ पर स्टेटमेंट टू है। तो अब ये क्या करेगा, यहाँ पे ये compiler, अब इस इस कोड को, ये मेरा जावा का कोड है, सपोज ये मेरा जावा का कोड है, सपोज ये मेरा जावा का कोड है, ठीक है। तो जब भी हम इसको रन करेंगे तो अपने compiler से रन करेंगे, तो ये एक फाइल जनरेट करेगा जिसको हम लोग बोलेंगे टेस्ट डॉट क्लास। तो आप यहाँ पे देख रहे होंगे कि ये जो मेरा प्रोग्राम है, यहाँ पे हमने जो भी स्क्रिप्ट लिखा था ये ये तो यहाँ पे आप देख रहे होंगे ये एक क्लास जो है, ये क्लास यहाँ पे एक डॉट क्लास फाइल जनरेट हो रहा है, लेकिन ये ब्राउज़र जो है वो वहाँ पे कोई डॉट क्लास फाइल नहीं जनरेट करता है। तो Interpreter कभी डॉट क्लास फाइल नहीं, वो सेम टाइम पे आपको आउटपुट देगा। जो भी जो भी आप प्रोग्राम एग्जीक्यूट कराएंगे उसी टाइम पे वो आपको रिजल्ट दे देगा। इसके बाद इसका कोई बैकअप नहीं रहता है, मतलब कि ये उसी टाइम पर रन करके आपको रिजल्ट दे देगा। फिर अगर दोबारा से आपको प्रोग्राम रन कराना होगा तो ये आपको फिर से ये Interpreter को ऑन करना होगा और Interpreter एक एक लाइन को एग्जीक्यूट करेगा एंड फिर से ये आपके प्रोग्राम को आउटपुट देगा। बट यहाँ पे compiler क्या करता है, ये एक बार में ये पूरा प्रोग्राम को रन करके एक टेस्ट क्लास फाइल जनरेट कर देता है और इसी टेस्ट क्लास फाइल से हम लोग अपने जावा Interpreter जो जेवीएम होता है उससे हम लोग रन करा सकते हैं। तो यहाँ पे ये हो जाता है कि अगर सपोज करो कि ये अगर अब यहाँ पे हम लोग डिफरेंस देखेंगे कि Interpreter जो यहाँ पे ब्राउजर यूज करता है, अगर सपोज करो कि ये प्रोग्राम यहाँ तक सही है, a equal to ten, b equal to five, c equal to a plus a plus b and semicolon, यहाँ तक प्रोग्राम सही है, तो Interpreter यहाँ तक ये प्रोग्राम को रन करेगा। अब सपोज करो कि ये अलर्ट मेथड ही मेरा गलत है, कुछ दूसरा चीज़ यूज़ करते हैं मैसेज डिस्प्ले कराने के लिए, तो प्रोग्राम यहाँ पे आके स्टक कर जाएगा और इसके नीचे का कोई कोड नहीं चलेगा। मतलब यहाँ तक आपका Interpreter एग्जीक्यूट करेगा। लेकिन इन केस अगर compiler में देखा जाए कि अगर प्रोग्राम में, इस प्रोग्राम में कहीं भी अगर एरर आता है तो ये डॉट क्लास फाइल ही जनरेट नहीं करेगा, ये पूरे कोड का कोई क्लास मतलब कोई भी डॉट क्लास फाइल जनरेट नहीं करेगा और यहाँ पे ये एरर शो कर देगा। तो ये एक compiler और Interpreter में डिफरेंस है। लेकिन अगर देखा जाए तो अगर मेरे पास अगर इंटरप्रेटेड अगर इंटरप्रेटेड कोई लैंग्वेज है तो उसमें मुझे हर बार एक एक लाइन को एग्जीक्यूट कराना पड़ता है। लेकिन compiler में अगर देखा जाए तो मुझे एक बार में ही सब सारे प्रोग्राम को एग्जीक्यूट मतलब जो भी प्रोग्राम है उसको एग्जीक्यूट करके डॉट क्लास फाइल जनरेट कर लेंगे। तो मुझे यहाँ पे compiler का हर बार ज़रूरत नहीं पड़ रहा है, लेकिन Interpreter का मुझे हर बार ज़रूरत पड़ रहा है। तो इससे देखा जाए तो इंटरप्रेट Interpreter एक स्लो है जो compiler से इसको स्लो कहा जा सकता है। अब नेक्स्ट example अगर देखेंगे तो अगर सपोज कीजिए कि <clears throat> Interpreter से हमको एक चीज़ का फ़ायदा होता है कि मान लीजिए कि मेरा यहाँ तक प्रोग्राम ये अगर ये प्रोग्राम है तो सपोज कीजिए मुझे थर्ड लाइन में रह रहा है, पर मेरा प्रोग्राम सेकंड लाइन तक तो चल रहा है ना, तो इसका मतलब ये होगा कि Interpreter तब तक चलता है जब तक कहीं प्रोग्राम में एरर नहीं आ जाए, तब तक टोटल चीज़ एग्जीक्यूट होगा, आउटपुट भी आपको मिलेगा। लेकिन अगर compiler को देखा जाए तो compiler हमारा क्या करता है, ये पहले ही एरर को चेक कर लेता है, अगर कुछ भी एरर आए तो वो डॉट क्लास फाइल ही जनरेट नहीं करेगा। तो ये अगर मान लीजिए हमारे प्रोग्राम में ये तो मुझे यहाँ मुझे एरर पता चल जाएगा Interpreter में कि मुझे थर्ड लाइन में एरर आ रही है, लेकिन अगर मान लीजिए ये मेरा 100, 200, 300, 500 लाइन का कोड है, अगर उसमें एरर आ जाते हैं तो इसमें compiler में ढूंढना बहुत मुश्किल हो जाएगा और वो उस लाइन तक एग्जीक्यूट नहीं होगा। मान लीजिए मुझे हंड्रेड लाइन के पास मेरे पास एरर है तो ये हंड्रेड लाइन तक जा नहीं सकता है, ये डायरेक्ट एरर शो कर देगा कि आपके प्रोग्राम में एरर है और ये मतलब कोड ही कंपाइल नहीं होगा। तो ये हमारा compiler और Interpreter में डिफरेंस है। अब यहाँ पे हम लोग एक चीज़ देखेंगे कि जावा में प्रोग्राम को कैसे हम लोग रन करते हैं तो जावा क्या करता है कि सबसे पहले मेरा जो भी एक फ़र्स्ट फ़र्स्ट डॉट जावा ये मेरा फ़ाइल था और इस फ़ाइल के बाद जैसे ही हम इसको कंपाइल करते हैं तो सबसे पहले हमको इसको कंपाइल करना पड़ता है। कंपाइल करेंगे using Java C first dot Java. तो यहाँ पे मेरा प्रोग्राम कंपाइल हुआ। कंपाइल होने के बाद हम इसको एग्जीक्यूट कराते हैं। तो एग्जीक्यूट जब कराएँगे तो यहाँ पे हम लोग जेवीएम यूज़ करेंगे। जेवीएम यूज़ करते हैं तो जेवीएम में हम लोग क्या लिखते हैं? जावा फ़र्स्ट। तो अब ये जेवीएम क्या करता है? यहाँ से हमको ऑपरेटिंग सिस्टम को सेंड करता है, सेंड करता है और यहाँ से हम लोग को आउटपुट मिल जाता है। तो यहाँ पे आप देखिए, सबसे पहले हम मेरा जो प्रोग्राम है, ये मेरा प्रोग्राम है, यहाँ पे कंपाइल होगा। कंपाइल होने के बाद Java C dot Java C first dot Java से कंपाइल होगा। उसके बाद हम लोग इसको Interpreter को जेवीएम एक Interpreter का काम करता है, तो ये इंटरप्रेट करेगा और एग्जीक्यूट करेगा हमारे प्रोग्राम को। उसके बाद ऑपरेटिंग सिस्टम को देगा, उसके बाद हम लोग आउटपुट जनरेट करेंगे। तो यहाँ पे हमको कंपाइल भी करना पड़ता है और इंटरप्रेट भी करना पड़ता है। तो जावा एक हाइब्रिड हाइब्रिड लैंग्वेज है, क्योंकि इसमें compiler और Interpreter दोनों यूज होता है। तो जावा इज़ हाइब्रिड लैंग्वेज. एक बार फिर से हम लोग देख सकते हैं यहाँ पे कि Interpreter जो होता है, यहाँ पे हम लोग जावा स्क्रिप्ट के एक प्रोग्राम से समझा कि Interpreter क्या करता है, लाइन बाय लाइन हमारे कोड को एग्जीक्यूट करता है और सेम टाइम पे हमको आउटपुट देता है। बट compiler हमारा क्या करता है, पूरा प्रोग्राम को एक साथ एग्जीक्यूट करके एक मुझे डॉट क्लास फ़ाइल जनरेट करता है और उस डॉट क्लास फ़ाइल को हम लोग फिर से मशीन कोड में कन्वर्ट करते हैं यूजिंग जेवीएम, और जेवीएम के बाद जेवीएम हमको ऑपरेटिंग सिस्टम को ट्रांसफ़र करता है और वहाँ से हम लोग आउटपुट जनरेट करते हैं। तो और ये ये Interpreter होता है कि अगर मेरे प्रोग्राम में कहीं एरर है तो अप टू एरर वहाँ तक हमारा प्रोग्राम चलता है और उसके बाद वहाँ पे एरर शो करता है। बट यहाँ पे compiler में अगर हमारा कहीं भी प्रोग्राम में एरर हो तो ये डॉट क्लास फ़ाइल ही जनरेट नहीं करता है और डायरेक्ट एरर शो कर देता है। तो हम लोग को यहाँ से एरर बहुत जल्दी Interpreter में पता चल जाता है, पर compiler में अगर मुझे सौ एरर हैं तो वो पूरा कोड ही नहीं जनरेट करेगा। तो ये थोड़ा सा दिक्कत हो जाता है compiler में। बट Compiler थोड़ा डिफ़िकल्ट होता है क्योंकि ये ट्रिकी है थोड़ा पढ़ने में, तो ये compiler लैंग्वेज पढ़ने में थोड़ा सा डिफ़िकल्ट होता है, बट Interpreter लैंग्वेज आसान होता है पढ़ने के लिए। लेकिन Interpreter लैंग्वेज स्लोअर होता है as compare to compiler language. और Interpreter लैंग्वेज में आ जाता है आपका पाइथन भी इंटरप्रेटेड लैंग्वेज है। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग, हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।